दोस्तों the highy table में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम इंडिया के current ministry of railways, communications, electronics and information technology जैसे इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट संभालने वाले मिनिस्टर Ashwini Vaishnaw जी की बात करने वाले हैं। बात करने वाले हैं एक ऐसे लड़के की जो राजस्थान के छोटे से शहर से IIT, IAS, Wharton and currently central minister बन चुके हैं। इसके अलावा वो एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन भी रह चुके हैं और हर वो चीज़ अचीव कर चुके हैं जिसका सपना एक नॉर्मल मिडिल क्लास लड़का देखता है और फिर इम्पॉसिबल सोचकर छोड़ देता है। दोस्तों, अश्विनी जी की स्टोरी लाखों लोगों के लिए इंस्पिरेशन का काम कर सकती है और उन्हें बता सकती है कि एक व्यक्ति लाइफ में क्या-क्या अचीव कर सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। अश्विनी जी का जन्म 18 जुलाई 1970 में राजस्थान के जोधपुर शहर में हुआ था। इनके पिता का नाम दाऊलाल वैष्णव और मां का नाम सरस्वती वैष्णव था। अश्विनी जी की फैमिली राजस्थान के एक छोटे से गांव से आती थी जो बाद में जोधपुर सेटल हो गए थे। बात करते हैं इनके एजुकेशन की, तो इन्होंने जोधपुर के Saint Anthony's convent school and Mahesh school से स्कूलिंग करी, जिसके बाद M B M engineering college J N V U Jodhpur से 1991 में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशंस में गोल्ड मेडलिस्ट बन इंजीनियरिंग कंप्लीट करी। हायर एजुकेशन में इन्होंने इंडिया के top educational institute IIT Kanpur से एमटेक किया। पर दोस्तों, इंजीनियरिंग में गोल्ड मेडलिस्ट और आईआईटी से एमटेक करने के बाद भी अश्विनी जी का मन प्राइवेट सेक्टर में जाने का नहीं था और वो एक सिविल सर्वेंट बनना चाहते थे। इसलिए उन्होंने ऑल इंडिया 27th rank लाकर 1994 में सिविल सर्वेंट एग्जाम क्लियर कर सबको चौंका दिया था और उड़ीसा कैडर के IAS ऑफिसर बन गए थे। जिसके बाद उन्होंने एज अ कलेक्टर उड़ीसा के दो famous district Balasore and Cuttack में एज अ कलेक्टर सर्व किया। और दोस्तों, अश्विनी जी अटल बिहारी वाजपेयी जी के खास ऑफिसर माने जाते थे and as a deputy secretary PMO office यानी उस समय अटल जी के कार्यालय में आ गए थे। इसके अलावा अश्विनी जी उड़ीसा की current ruling government Biju Janata Dal के भी करीबी माने जाते हैं और 1998 से 2009 तक bjp बीजेडी को साथ रखने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल निभाते रहे हैं। और इसके साथ ही साथ 2008 में वो यूएसए चले गए थे, दुनिया के सबसे best MBA college Wharton school of the University of Pennsylvania से एमबीए करने के लिए। वैसे दोस्तों, अगर आपने व्हार्टन का नाम नहीं सुना है तो मैं आपको बता दूं कि ये वही कॉलेज है जिसे Donald Trump, Elon Musk, Warren Buffett and Sundar Pichai जैसे फेमस लीडर्स निकले हैं, जिन्होंने अपनी अपनी इंडस्ट्री को ही पलट कर रख दिया है। पर दोस्तों, वर्ल्ड के टॉप कॉलेज में वर्ल्ड की टॉप फीस भी लगती है और दोस्तों व्हार्टन की फीस करोड़ों में होती है। और अश्विनी जी बताते हैं कि मैं व्हार्टन की फीस एंड यूएसए में रहने वगैरह के खर्चे के कारण मैं काफ़ी बड़े डेप्ट में आ गया था और अगर मैं आईएएस की सैलरी से डेप्ट पे करने का ट्राई करता तो सालों लग सकते थे और वहीं व्हार्टन जैसे कॉलेज से एमबीए के बाद वो ईजिली करोड़ों की जॉब पा सकते थे। इसलिए उन्होंने 2010 में अपनी आईएएस की जॉब छोड़कर कुछ ही टाइम में जीई एंड साइमंस जैसी कंपनीज में बड़ी-बड़ी पोजीशंस पर काम करके अपना सारा डेप्ट कुछ ही टाइम में चुका दिया। और 2012 में उन्होंने कॉर्पोरेट सेक्टर को क्विट करके 3T Auto Logistics Private Limited and VG Auto Components Private Limited, both automotive components manufacturing unit को गुजरात में सेटअप किया था। दोस्तों, अश्विनी जी बताते हैं कि वो सेवन मंथ्स तक कंटेनर में ही रहे थे ताकि फैक्ट्री रिकॉर्ड टाइम में रेडी हो जाए। और दोस्तों, उड़ीसा के एक सीनियर लीडर बताते हैं कि मोदी जी और amit shah जी उनके एंटरप्रेन्योर डेज से ही उन पर नज़र बनाए रहते थे और वो अश्विनी जी को तब से देखते आ रहे थे जब से वो वाजपेयी जी के ऑफिस में अपॉइंट हुए थे और तब से ही उन्हें एक बड़े रोल के लिए चुन लिया गया था। और दोस्तों, एक फॉर्मर चीफ सेक्रेटरी अश्विनी जी के बारे में बात करते हुए बताते हैं कि वो एक प्रोफेशनल स्किल ब्यूरोक्रेट हैं जो हमेशा रडार के नीचे रहकर और दुनिया की नज़र में आए बिना काम करना पसंद करते हैं। और 2019 में वो उड़ीसा की तीन राज्यसभा सीट्स में से एक सीट के कंटेस्टेंट थे, पर अश्विनी जी का जीतना बहुत ही मुश्किल था क्योंकि राज्यसभा के इलेक्शंस में स्टेट के एमएलए, जिन्हें हम विधायक के नाम से भी जानते हैं, वो वोट करते हैं। और उड़ीसा में 2019 में naveen patnaik जी की बीजू जनता दल रूल कर रही थी और उसके पास 145 में से 112 सीट्स रहती हैं और bjp के पास सिर्फ 23 सीट्स ही होती हैं और बीजेडी और bjp की अलायंस भी नहीं रहती है। बीजेडी के तीन में से दो कंटेस्टेंट ऑलरेडी जीत चुके होते हैं और जब वैष्णव जी की बारी आती है तब खुद मोदी जी और amit shah जी naveen patnaik साहब को कॉल करके सपोर्ट के लिए बोलते हैं और नवीन जी समझ जाते हैं कि अश्विनी जी के लिए शायद कुछ बहुत बड़ा सोचा हुआ है, तभी पीएम खुद कॉल कर रहे हैं और वो सपोर्ट कर देते हैं। इसके बाद दोनों पार्टीज के सपोर्ट से ashwini vaishnaw उड़ीसा से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनकर आते हैं। तो दोस्तों, देखा आपने कि जब कोई इंसान अपने काम को अच्छे से करता है तो कैसे किस्मत भी अपने आप उसके सक्सेस के रास्ते बनाती जाती है और उसे आगे बढ़ने में मदद करती है। वैसे दोस्तों, I hope आपको ये वीडियो और अश्विनी जी की लाइफ से कुछ सीखने मिला होगा। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक करिए और कमेंट में हमें बताइए कि किस पॉलिटिशियन की जर्नी पर आप नेक्स्ट वीडियो चाहते हैं और आप अपने सजेशंस हमारे इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट मैसेज करके भी दे सकते हैं। धन्यवाद।